सर्दियों के मौसम में मटर छिलना हुआ बच्चों का खेल। जी हाँ दोस्तों, चलिए देख लेते हैं आज के हमारे यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करती हूँ सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो हमारी घरेलू टिप्स चलिए देख लेते हैं, जिसको देख की बात हमें करना बहुत ही आसान लगेगा। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए इसे बने रहिए, प्यार देते रहिए और फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे पहला टिप्स। पहला टिप्स मेरा यहाँ पे मैंने गैस ऑन कर ली और यहाँ पे एक कढ़ाई में पानी लेके बिठा ली और यहाँ पे ले आती हूँ मेरे जो संतरे हो, कीनू हो, कुछ भी हो। सर्दियों में संतरा, कीनू, तरह तरह की सिट्रस फूड हम लोग खाते हैं। तो खाने के बाद अक्सर आप लोग क्या करते हैं, इस छिलके को फेंक देते हैं। तो इस छिलके को कभी भी गलती से मत फेंकिए। तो यहाँ पे मैंने पानी एक गिलास दे दी और ये जो छिलका है इसको मैंने उबाल ली और थोड़ी देर बाद इसमें एक चम्मच मीठा सोडा डाल देती हूँ। और मीठा सोडा हम मल्टीपल पर्पज में काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम पानी को पाँच दस मिनट उबालते हैं हाई फ्लेम पे। थोड़ा पानी का क्वांटिटी कम हो जाए तो इसको हम गैस से उतारते हैं। उतारने के बाद एक ग्लास में निकाल देते हैं और इसको ठंडा होने के बाद जो करना है हम करेंगे। गलती से भी ये छिलका मत फेंकिए, इतना इसमें यूजफुल टिप्स होता है, काम होता है। तो यहाँ पे देखिए एक बॉटल में इस पानी को हमने डाल दिया। पानी का मल्टीपल पर्पज है दोस्तों। अगर आप इसमें सोडा डाल रहे तो एक तो आपका घर का क्लीनिंग का काम हो जाएगा और आप इसको पौधे में भी स्प्रिंकल कर सकते हैं ताकि कीड़े वगैरह ना लगे। और अगर आप नहाने के पानी में डाल के नहा सकते हैं, अगर उस टाइम पे सोडा मत डालिए, सिर्फ पानी में वो छिलका उबाल के। तो चलिए तो चलिए देख लेते हैं हमारे नेक्स्ट यूजफुल टिप्स। इस तरह की जो कॉफी की बोतल होती है, जो ग्लास की बोतल होती है, तो ग्लास की बोतल अक्सर हम क्या करते हैं ना, कॉफी खत्म हो जाने के बाद इस बॉटल को साफ करते हैं। तो साफ करने के बाद ये जो हमारी स्टिकर होती है, स्टिकर बहुत ही चिपक के रहती है, हमें निकलना बड़ा मुश्किल लगता है। ऐसे भी देखो नया वाला ग्लास पिलाओ, उसमें भी जो स्टिकर लगता है उसको भी हम निकाल नहीं पाते, बड़ी दिक्कत होती है। तो जैसे तैसे करके देखिए मैंने इसका स्टिकर निकाल दी। पर एक और दिक्कत है इसमें, स्टिकर में जो देखिए इसके ऊपर देखिए कैसे और थोड़ा बहुत स्टिकर है जो कभी नहीं निकलता है, हाथ बहुत दुखता है। छोटा सा काम यहाँ पे हम करते हैं। घर पे हमारी नेल रिमूवर होती है, नेल रिमूवर को क्या करेंगे हम कॉटन में थोड़ा सा कॉटन में ले, ले लेते हैं और इसको क्या करेंगे ना, जो बॉटल के ऊपर जो इसका जो ग्लू होता है बहुत ही चिपक के रहता है, उसके ऊपर घिस लेते हैं। थोड़ा सा हम प्रेशर लगा के घिस लेंगे ना, ये जो हमारे जो ये स्टिकर का दाग है और स्टिकर है सब निकल आएगी। और बॉटल हमारा जो डस्ट वगैरह लग के गंद होके डस्टी होके रहता है ना, ये बिल्कुल निकल जाएगी। बहुत ही अच्छा वाला टिप्स है, आप इसको फॉलो कर कीजिए, आपको फायदा दिख जाएगी। इस तरह से आटा, ग्लू सब कुछ और पुरानी कागज सब निकल जाएगी, बॉटल बिल्कुल हमारा नया बन जाएगा। अगर बॉटल को आप धोना नहीं चाहते, पानी लगाना नहीं चाहते, बॉटल को साफ करना चाहते तो इस तरह से थोड़ा ये नेल रिमूवर लेके साफ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वाला टिप्स और भी हेल्पफुल है। इस तरह की हमारी फ़ोन की कवर होती है, फ़ोन यूज़ करने के बाद हम इस कवर को इधर उधर फेंकते रहते हैं और इसको डस्टबिन में डाल देते हैं। ये गलती कभी मत कीजिए दोस्तों। फ़ोन की कवर जो होती है बहुत ही यूज़फुल होता है, क्योंकि ये कवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग रहता है। तो इसमें क्या करेंगे, हम फ़ोन की कवर के अंदर में से ये जो ये जो हमारा सेट का पार्ट है इसको हम निकाल देते हैं, जिसमें हमारे सेट वगैरह रहता है। तो इसको हम इसको खींच के निकाल देते हैं, इसका कोई काम नहीं है। और हाँ दोस्तों, वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो इसे बने रहिए, प्यार देते रहिए, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए ताकि इसकी लाभ सभी लोग उठा सके। और इसमें देखिए तो एक कागज हम डाल देते हैं, कोई भी डेकोरेटिव वाला पेपर आप डाल के इसको थोड़ा डेकोरेटिव बना लीजिए। काम यहाँ पे हम तरह तरह के मल्टीपल पर्पज में कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चूड़ी रख रही हूँ, आप कुछ भी इसमें रख सकते हैं, आपकी कॉस्मेटिक सामान रख सकते हैं, इसमें आपकी पेंसिल वगैरह रख सकते हैं, चूड़ी रख सकते हैं, नेल पॉलिश रख सकते हैं, कुछ भी आप रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा वाला ऑर्गेनाइजर हमारा बन गया। तो आप कहाँ से मेरे वीडियो देख रहे हैं प्लीज कमेंट पे बताएं ताकि मुझे पता चले मेरे वीडियो कहाँ तक पहुँच रहे हैं और आप लोग कहाँ से देख रहे हैं। आप लोग अपने कीमती समय देकर मेरी वीडियो देखते हैं, इसीलिए मेरी सारी फ्रेंड्स को तहे दिल से शुक्रिया। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला हैक्स हमारी मटर को लेकर है। दोस्तों सर्दी के मौसम आ गई है और इस टाइम पे मटर मतलब बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। मटर ना हो सब्जी में तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है हमें सब्जी खाना। तो मटर यहाँ पे हम जो मटर होता है बहुत ही मात्रा में मटर लेकर आते हैं क्योंकि ये बहुत ही पौष्टिक होता है और बहुत ग्रीन होता है, मतलब बहुत ही हरा भरा रहता है। मटर में एक दिक्कत हो जाती है दोस्तों, जिससे हमें बहुत ही मतलब टाइम निकल जाता है। मटर छिलकाना, मटर मतलब एक एक मटर बैठ के छिलका तो बहुत ही वक्त निकलता है। मटर ऐसा नहीं कि हम एक दो लेकर आए, मटर अक्सर हम केजी दो केजी लेकर आते हैं, केजी केजी मटर लेकर आते हैं। तो इसको हम कैसे छिलकाए जैसे कि मिनटों में हमारा केजी केजी मटर छिल छिल जाए और बच्चे भी इसको छिलवा ले। तो चलिए हम क्या करते हैं ना, थोड़ा सा पानी, गुनगुना पानी लेते हैं। गैस में मैंने एक बर्तन चढ़ा दी, पानी डाल दी और इसमें पानी थोड़ा सा हल्का गर्म हो और इसमें जितनी मात्रा में हम मटर चाहिए तो हम इसमें मटर डाल देते हैं और डालने के बाद थोड़ी सी इसको ब्लांच कर लेते हैं, मतलब इसको थोड़ा सा इसको उबाल लेते हैं। उस उसके बाद हम इसको निकाल देते हैं। मटर को एक पे, पे, पेपर हो नहीं तो आप कपड़े हो उसमें निकाल दीजिए और इसको इस तरह से पानी सोख कर लीजिए, नहीं तो आप फैन के नीचे रख सकते हैं ताकि इसकी पानी सब सोक हो जाए, थोड़ा सा ड्राई हो जाए। तो देखिए हमने मटर को कर लिया है, तब हम इसको प्लेट में डाल देते हैं। अब यहाँ पे लेते हैं एक ग्लास। ग्लास से इतना बढ़िया काम होता है, आप सोच नहीं सकते, बहुत ही मदद मिल जाती है। तो जब भी हम मटर को पानी में उबालते हैं ना दोस्तों, तो थोड़ा सा मतलब गुनगुना पानी में हम डालते हैं, तो इससे क्या होता है कि जो मटर का छिलका है थोड़ा सा नरम बन जाता है। तो इससे क्या होता है, देखिए मटर का जो नरम होने के बावजूद हम क्या करेंगे, इसको इससे सुला के रखेंगे और जो ग्लास है ग्लास को ऊपर से लेके नीचे तक खींचेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे मटर, सारे मटर अंदर से बाहर आ जाएंगे। अगर हम हाथ में करते हैं तो हमारी एक तो वक्त निकल जाती है और बोरिंग लगता है बहुत। सब लोग मटर छिल छिलना पसंद नहीं करते, भाग जाते हैं। तो इस तरह से करेंगे जो कि घंटों का काम मिनटों में हो जाएगी। कम वक्त में बहुत सारे मटर हम छिलवा लेंगे। देखिए मैं एक एक करके दिखा रही हूँ, आप सोचेंगे कि इसके अंदर से पहले मैंने निकाल दिया, तो मैं यहाँ पे देखिए खोल के भी दिखा रही हूँ। मटर को जब भी हम थोड़ा सा उबले हुए पानी में डालते हैं ना, उसका मुंह खुल जाता है और सारा मटर अंदर से बाहर निकल आता है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला हैक्स हमारे और भी हेल्पफुल है। घर पे जब भी हम नया झाड़ू लाते हैं ना, डायरेक्टली हम इसको यूज नहीं कर पाते क्योंकि झाड़ू का डस्ट लगा रहता है। तो नया झाड़ू का हम क्या करेंगे, जब भी हम नया झाड़ू को इसका जो डस्ट पार्ट निकाल देते हैं ना, इसको, इसके बाद हम क्या करेंगे, जो बड़े दांत वाली कंघी होती है उसी कंघी से हमारे झाड़ू को थोड़ा कंघी कर लेंगे। कंघी करने से ये होता है कि जो एक्स्ट्रा झाड़ू का जो डस्ट पार्टिकल्स है वो बाहर निकल आता है और हमें जो झाड़ू करने के बाद फिर पीछे पीछे वही डस्ट गिर के रहता है, तो ये बिल्कुल नहीं गिरेगा। हमारी जो ये कंघी की वजह से सारे डस्ट पार्टिकल नीचे आ जाएंगे और झाड़ू बिल्कुल साफ हो जाएगी और हमें आगे से दिक्कत नहीं होगी। किसे लगा आज का वीडियो प्लीज कमेंट में बताइए और ऐसे ही बने रहिए useful tips and tricks देखने के लिए, जो समय सामान मेहनत सब कुछ हमारी बचाती है और हमें बहुत ही यूजफुल लगता है। हम खुद को टाइम दे पाते हैं, परिवार को टाइम दे पाते हैं और इस तरह से छोटे छोटे kitchen tips and tricks से हमारे काम को आसान बनाते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम कल के अच्छे वाले टिप्स एंड ट्रिक्स में। तब तक के लिए दोस्तों take care and bye bye. और हाँ दोस्तों, वीडियो थोड़ा सा भी आपको हेल्पफुल लगे एक लाइक प्लीज़ दे दीजिए, नहीं पसंद है तो आप डिसलाइक दे के जा सकते हैं, लेकिन कोई भी नेगेटिव कमेंट प्लीज़ मत दीजिए ताकि कि हम लोग को दुखी हो सके। किसी को दुखी करना बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, सब लोग यहाँ पे मेहनत करते हैं। ऐसे ही बढ़ने रहिए और इसको शेयर कीजिए। शेयर करने से हमारी जो काम होती है बहुत ही आसान बन जाती है और सभी लोग इसका लाभ उठा पाते हैं और सब कुछ आसान बन जाता है। चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों take care and bye bye.